लो फ्रेंड्स मैं संजय आप सभी का सौगत करता हूं आपके अपने चैनल जुबिटार क्लासेस एजुकेशन एकरमी में तो दोस्तो हम लोगों ने पिछले वीडियो में मार्च महिने के इंपोर्टेंट डेस के बारे में पढ़ लिया था आज हम लोग बात करने वाले हैं अप्रेल महिने के इंपोर्टेंट डेस और उससे रिलेटेड जो भी इंपोर्टेंट फैक्ट होते हैं उनकी बात करेंगे ठीक है तो इस वीडियो में आप लोगों को काफी कुछ नया मिलने वाला है थोड़ा सा टाइम लगया वीडियो लाने में सॉरी बट देर आये दुरुस्त आये अच्छा मैं आपको बता देता हूं कि अप्रेल महिने के जो भी इंपोर्टेंट डेस हैं इनसे रिलेटेड अपन ल चार अपना से सborne तो एक अप्रेल को उतकल दिवस यानि की उडिचा दिवस मना जाता है ठीक है उतकलुरी सा का पूराना नाम है जो कि हमारा जंगन मन हैं उसमें उतकल सब्द आया है वह यही है उडिचा का ही नाम है ठीक है तो एक अप्रेल 1936 को उडिचा की इस्थापना हुई थी clear हुआ चलिए next बात करते हैं दो अप्रेल को हम लोग बिस्व autism जागरुकता दिवस मनाते हैं यह एक प्रकार की बीमारी होती है ठीक है next बात करते हैं अंतर राश्टरी खदान जागरुकता दिवस जो लोग खदान यानि की कोईले की खदान हो गई या और भी जो खदाने होती है वहाँ काम करते हैं तो उन्हें जागरुक करने के लिए इस दिन को मनाया जाता है चलिए next है 5 अप्रेल 5 अप्रेल को राश्टरी समुद्री दिवस मना जाता है ठीक है next बात करते हैं 6 अप्रेल 6 अप्रेल को अंतर राश्टरी खेल दिवस सांतिवा विकास के लिए मनाया जाता है यानि की International Day of Sports for Development and Peace ओके next है हमारा 7 अप्रेल बहुत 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 इंपोर्टेंट है 7 अप्रेल को हम लोग 20 स्वास्त दिवस यानि की World Health Day मनाते हैं ध्यान दीजेगा कि इसका मुख्यालय WHO जिसे आप लोग जानते हो WHO का मुख्यालय कहा है तो Geneva Switzerland में है इस्थापना 7 अप्रेल 1948 को हुई थी बहुत इंपोर्टेंट कोश्चन है काफी बार एक्जाम में आप लोगों ने देखा होगा इसे next है हमारा 10 अप्रेल 10 अप्रेल को हम लोग 200 होमियोपैथी दिवस मनाते हैं World Homeopathy Day हरजाल 10 अप्रेल को Samuel Hennyman की याद में मनाया जाता है clear हुआ चलिए next बात करते हैं 11 अप्रेल 11 अप्रेल को National Pit Day जानवरों के लिए यह दिन मनाया जाता है next है मारा 11 अप्रेल को ही राष्ट्री सुरक्षा मात्रत दिवस यानि की National Sap Motherhood Day मनाया जाता है अब देखें यहां पे थोड़ा सा important fact हाला कि एक्जाम में आएगा नहीं बट हमें जानकारी होनी चाहिए गर्वती महिलाओं के स्वास्त की उचित देखभाल और प्रसो संबंदी जागरुकता फैलाने के उदेश से हर साल यह दिन 11 अप्रेल को मनाया जाता है अब देखें यहां पे कि 11 अप्रेल को कस्तुर्वा गांधी के जन्म दिन की साल गिरा को रास्ट्री सुरक्षा मात्रोत दीवस की रूप में घोशित किया गया है ठीक है क्लियर हो गया होगा आप लोगों को कि यह दिन क्यों मना जाता है और किस की याद में मना जाता है चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं 12 अप्रेल यह भी बहुत important question है और यहां ते 4-5 question बनते हैं देखेगा कैसे अंतर राष्ट्री मानव अंतरिक्ष उडान दिवस जो की 12 अप्रेल को मना जाता है अब देखे यहां पर कि पूर्व शोबियत संग के नागरिक यूरी गैगरीन ने 12 अप्रेल 1961 को वो स्ताक नामक अंतरिक्ष यान से अंतरिक्ष के लिए पहले उडान भरी थी अंतरिक्ष पर जाने वाले पहले वेक्ति बन गए थी अब देखे यहां से कोस्चन कैसे बनने है कोस्चन पहला कोस्चन तो आपका यही बन जाएगा कि अंतर राष्ट्री मानव अंतरिक्ष उडान दिवस कम मना जाता है ठीक है दूसरा question बन जाता है कि यूरी गैगरीन कब गए थे यानि कि किस सन में गए थे या अंतरिक्ष में गए थे ठीक है next बन जाता है कि पहले अंतरिक्ष यातरी कौन थे तो भी यूरी गैगरीन थे clear हुआ यानि कि 4-5 question यहां से निकलते हैं आपके बहुत important है next बात करते हैं हम लोग 13 अपरेल 13 जलिया वाला बाग हत्या कांड 1919 में अमरेसर में हुआ था यह हमारी इतिहास की एक बहुत ही दुखात घटना थी जो कि जनरल डायर के सासनकाल में हुई थी इसके बारे में हम बच्पन से पढ़ते आ रहे हैं मुझे लगता है इसके बारे में ज्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं है चलिया next बात करते हैं 14 अपरेल 14 अपरेल डॉक्टर भीम रौ अंबेडकर जी जो हमारे हैं उनके जन्म दिन के रूप में इसको मनाया जाता है और इन्हें समविधान का पिता कहा जाता है समविधान निर्वाता है यह और दिखेगा यहां पे कि समानता दिवस और ग्यान दिवस भी ग्यान दिवस के रूप में इस दिन को मनाया जाता है समानता दिवस और ग्यान दिवस के रूप में क्लियर हुआ क्योंकि यह समानता के लिए संघर्स करते रहे पूरी जीवन भर की समाज में समानता होनी चाहिए सबको बराबर अधिकार मिलने चाहिए कोई छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए काफी कुछ चीजे उन्होंने दी और जो की साथ आज भी कहीं न कहीं लोग अभी धीरे धीरे बदलाओ होगा खेर चलिए नेक्स्ट बात करते हैं 15 अप्रेल 15 अप्रेल को विश्व कला दिवस यूनेस्को के द्वारा मना आ जाता है 16 अप्रेल बहुत इंपोर्टेंट काफी वार एक्जाम में आया हुआ है अक्सर आप लोगों ने देखा होगा इसे एक्जाम में भारती रेल सेवा दिवस 16 अप्रेल को मना आ जाता है पहली ट्रेन मुंबई से थाड़े 34 किलोमीटर 1853 में चली थी धियान से देख लेजेगा इसको क्योंकि इससे रिलेटेड आपको कोस्टन मिलने वाला है चली नेक्ट बात करते हैं 17 अप्रेल 17 अप्रेल को विश्व हीमोफीलिया दिवस मना आ जाता है ये भी एक प्रकार क की बीमारी होती है आप लोगों ने साइंसे में पढ़ा होगा कि हमारे सरीर में जब चोंट लगती है तो खोन निकलता है और जब खोन निकलता है तो एक रक्त का थक्का जम जाता है ठीक है ना जिससे खोन बहना बंद हो जाता है तो जिसको हीमोफीलिया की बीमारी होती है न बेटा तो उसको रख्त का थक्का जमता ही नहीं है यह एक प्रकारी के अनुवांसिकी बीमारी होती है जो कि माता पीता से मिलती है क्लियर हुआ I hope कि आप लोगों को समझ में आई होगी बात चलिए next बात करते हैं अठारा अपरेल बिस्व धरोहर या विरासत दीवस कहते हैं इंगलिस में इसे वर्ड हेरेटेज साइड बोलते हैं है ना जैसे कि बिस्व विरासत में हमारे देश से भी बहुत सारी चीजे सामिल हैं पर एक्जांपल ताज महल हो गया सांची इस तूफ हो गया खजुराहू मंदिर हो गया तो इस तरह से बहुत सारी चीजे जो हैं हमारी पूर्व धरोहर जो है राजा महराजाव के जमाने की चीजें जो धीरे-धीरे विलूप तो होती जा रही है तो उन्हें बचाना है, उनका संड्रक्षन करना है तो उसके लिए हम लोग इस दिन को मनाते हैं नेक्स्ट है हमारा ओनाईस अप्रेल जिसे हम लोग 200 लीवर दिवस के रूप में मनाते हैं ध्यान देना है कि 200 लीवर दिवस यानि कि लीवर का हमारे बॉड़ी में कितना इंपोर्टन्ट रोल होता इसका महतो बताने के लिए इस दिन को हम लोग मनाते हैं अब है अगला ध्यान देजाएगा 21 अप्रेल बहुत इंपोर्टन्ट है अब देखिए यहाँ पे कि सरदार वल्लव भाई पटेल ने स्वातंत्र भारत के प्रथम लोग सेवा सत्र को मेटकॉफ हाउस में संबोधित किया था क्लियर हुआ बात चलिए और इसे से रिलेटर और क्या है कि जहां उन्होंने लोग सेवकों को इस टील फ्रेम ऑफ इंडिया कहकर सम्मानित किया था ध्यान दीजेगा यहां से भी कुष्टन कैसे बनेंगे कि पहला जो हमारे मतलब प्रथम लोग सेवा सत्र को किसने संबोधित किया था तो सरदार बल्लब भाई पटेल जीने किया था और उन्होंने क्या कहके पुकार रहा था इन्हें तो इस टील फ्रेम ऑफ इंडिया कहके पुकार रहा था क्लियर हुआ बात चलिए नेक्स्ट बात करते हैं 11 अप्रेल को ही 200 रचनात्मक एवं 94 दिवस्ट के रूप में मनाते हैं यानि Creativity and Innovation Day के रूप में मनाया जाता है पहली बार इसे कम मनाया गया था तो 21 अप्रेल 2018 को इसको पहली बार मनाया गया था और तब से इसे मनाना शुरू किया गया है नेक्स्ट है हमारा 22 अप्रेल 22 अप्रेल को 200 प्रिथवी दिवस मनाया जाता है वर्ड अर्थ यानि कि हमाधरती जो है इसे हमें साफ उचर रखना चाहिए और जो भी है कॉपी रराइट डि की रूप में मनाते हैं हम लोग ठीक है 24 अप्रेल 24 आप्रेल रास्ट्री पंचायती राजदिवस की रूप में मनाते है ध्यान दिय amazing when kami इसके बिना तुम मेरे हिसाब से एक्जाम में कुष्टन बनता ही बनता है ठीक है अब देखिए यहां से तीन चार कुष्टन बनते हैं कैसे और हो सकता है कन्फ्यूज भी हो जाएंगी आप लोग देखिए 24 अप्रेल को राष्ट्री पंचायती राज़ दिवस मना जाता है अब देखिए यहां पे कुष चीजे मैंने लिखी हैं कि संभिधान में 73 वा संभिधान संसोधन अधिनियम 1992 के तहत भारत में पंचायती राज़ विवस्था का प्रावधान किया गया यह अधिनियम 24 अप् 1993 से प्रभाव में आया था अब देखिए यहां से कुष्चन कैसे बनता है पहला कुष्चन मनता है कि राष्ट्री पंचायती राज़ दिवस कब मना जाता है तो कब मना जाएगा 24 अप्रेल को दूसरा कुष्चन मनता है कि कौन से संभिधान संसोधन के तहत मतलब किस में यह पारित हुआ था तो 1992 में पारित हुआ था और किस सं में यह प्रभाव से आया यानि कि लागू किस सं में हुआ था तो 1993 में लागू हुआ था आई थिंक कि आप लोग समझ गये होंगे मैं क्या कहना चाहरा हूँ ठीक है तो इससे रिलेटेड भी अपनने कितानु मादा एनिफिलीज मच्छर के मादी हम से फैलता है ठीक है मैलेरिया मादा एनिफिलीज मच्छर के काटने से ही होता है जो नर होता है उसके काटने से नहीं होता है मैलेरिया ठीक है चलिए नेफ्ट है हमारा बेस्व पसु चिकित्सा दीवस बिटनरी डे जो की अंतिम सनिवार को होता है, अब उनतिम सनिवार किस देड को फसेगा, अधिकांस्ता साय 30परेल को फसता है, बट जो भी हर साल अलग-अलग भी हो सकता है, ओके, फिर है, 26परेल, 26परेल को विश्व बौध्धिक संपता दीवस की रूप में मनाया जाता है, ठीक है, और लास् आई अब हम लोग बात करते हैं जो हमारे important question तो पहला question हमारा क्या है देखिए इस तरह से question आया हुआ है MP police 2017 में question आया हुआ है मैं बता देता हूँ आपको आप लोग देख लेना previous year का paper उठा करके कि आधूनिक भारत के किस प्रदेस में railway ने प्रथम अपनी प्रथम rail चलाई तो आप लोग सोचिए और अपने मन में बना लेजे कि भाई किसमें चलाई थी उसके बाद मैं तो बताऊंगा ही ठीक है तो आई थिंक कि आप लोगों ने सोच लिया होगा answer आपको आता होगा तो कहां चलाई थी महारास्ट में चलाई थी इसका राय टेंसर हो जाएगा मह ठीक है 34 किलोमेटर मुंबई से थाने चली थी ट्रेन ओके चलिए नेस्ट बात करते हैं हमारा उतकल दिवस कम मना जाता है यह भी मैंने आपको बताया उतकल दिवस कम मना जाता है तो उतकल दिवस एक अपरेल को मना जाता है क्लियर हुआ तो इसका answer हो गया एक अपरेल चल आता है तो डव्या चो की इस्थापना जो हुए थी साथ अपरेल उनिश्व और तालिस को हुए थी क्लियर हुआ चलिए नेक्स्ट बात करते हैं यूरी गयागरीन द्वारा पहले अंतरिक्ष उडान कब भरी गई थी अब आप लोग वो को बताना इसका answer आप लोग सोच लिजे अपने मन में उसके बाद फिर बताइए यूरी गयागरीन द्वारा अंतरिक्ष में पहले उडान कब भरी गई थी तो आई थिंग कि आपने सोच लिया होगा और सही जवाब भी दे दिया होगा तो बारह अपरहल उनिश्व एक्साट में यूरी गया गरीन ने पहल राष्ट्री पंचायती राजदिवस्थ कब मना आ जाता है तो इसका सही अंसर क्या होगा 24 अपरेल को ठीक है चलिए नेक्स्ट बात करते हैं भारत में पंचायती राजवस्था कब लागू की गई अब मैंने आपसे क्या बूला था दो सन बताए थे मैंने एक उनिस सो बा इसमें बॉला कंफ्युजण होता है थो कब लागू की गई है मैंने बूचाया थे क्या हती और उनिस सो ठीरान नवी में लागू की गई थी और पारीद कब किया गया था उननिस सो बाननव में किया गया थे इसमें कलियर टरी का लेजाए हिसिगा चलिए नेक्स कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा यदि आप लोगों को थोड़ा सब्सक्राइब यार कि हाँ यार वीडियो पसंद अच्छा लगा यार हमारे जानकारी के लिए बहुत इंपोर्टेंट चीजे मैंने बताई है तो प्लीज आपने दोचार दोस्तों के साथ सेर कर यानकारी मिली होगी और बड़े काम का थोड़ा बहुत बहुत बिएगर कुछ काम का आया हो वीडियो तो सेर कर दीजेगा लाइक कर दीजेगा और चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुग तो ठीक है मेरी कोशिश रहेगी कि मैं इसी तरह से और भी अच्छे तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में अगला हमारा अप्रेल के बाद मैं आएगा तो कोशिच करूंगा जल्द ही ओके तो थैंक यू सो मच